आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Given question है the number of seven digit numbers which are multiple of 11 and are formed by using all the digits that is 1 2 3 4 5 7 and 9. Okay, तो हमें यहाँ पे बेसिकली क्या सेवन डिजिट्स के ऐसे नंबर फाइंड करने कितने होंगे जो मल्टीपल हों 11 के, ठीक है। और ये नंबर जो दे रखे हैं इनका यूज करके वो डिजिट बने हो। नंबर हमें यहाँ पे दे रखे हैं 1 2 3 4 5 7 एंड 9। ओके, अब यहाँ पे क्या है सेवन डिजिट के नंबर हैं। ओके, तो यहाँ पे 1 2 3 4 5 7, ठीक है। अब यहाँ पे जो इवन डिजिट है, ठीक है, इवन प्लेसेस पे जो डिजिट है उनके सम को मैंने मान लिया यहाँ पे क्या है ये ई। ओके, और जो ऑड प्लेसेस पे जो डिजिट है उनके सम को मैंने यहाँ पे मान लिया क्या है ओ। ओके, तो ई प्लस ओ। तो इवन प्लेसेस के डिजिट और ऑड प्लेसेस के डिजिट ये सारे डिजिट ही होंगे यहाँ पे, यानी कि इनका अगर मैं सम फाइंड करूंगा तो इनका सम कितना हो जाएगा ये 31। ओके, ऐसे यहाँ पे इवन प्लेसेस के डिजिट का sum E and minus odd places के डिजिट का सम ओ, और इनका जो डिफरेंस है वो कितना होना चाहिए 11 का मल्टीपल, यानी कि 0 हो सकता है, 11 हो सकता है और 22 हो सकता है। ओके, ऐसे ही दूसरी कंडीशन ये हो सकती है कि इवन प्लेसेस के डिजिट का sum plus odd places, odd places के डिजिट का सम कितना, ये 31 होगा, और ऑड प्लेसेस के डिजिट का सम माइनस इवन प्लेसेस के डिजिट का सम ये भी क्या होना चाहिए 11 का मल्टीपल, यानी कि 0 हो या 11 हो या 22 हो सकता है, ठीक है। इससे ज़्यादा तो यहाँ डिफरेंस हो ही नहीं सकता। अब इसके बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे, बेसिकली हम यहाँ पे फाइंड करेंगे, अगर मैंने मान लिया ये वाला पेयर, ठीक है, जिसमें क्या है इवन प्लेसेस और ऑड प्लेसेस के डिजिट का सम 31 है और इवन प्लेसेस और ऑड प्लेसेस के डिजिट का जो डिफरेंस है वो 0 है, तो यहाँ पे टू ई इक्वल्स टू क्या है 31 आ जाएगा। तो यहाँ पे ई की वैल्यू क्या है इंटीजर ही नहीं आएगी, तो ये तो पॉसिबल है ही नहीं पेयर, ठीक है। ऐसे ये 22 और 31 वाला हम यहाँ पे अगर ट्राई करेंगे तो यहाँ पे भी क्या हो जाएगा टू ई इक्वल्स टू कितना हो जाएगा 53, तो यहाँ पे भी क्या है ई की वैल्यू यानी कि सम ऑफ इवन डिजिट्स का सम इंटीजर नहीं आएगा, तो ये भी पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे यही वाला एक ये वाला पेयर पॉसिबल है, ठीक है। तो इसमें क्या है टू ई, अगर हम इसको ऐड करेंगे तो टू ई इक्वल्स तो टू ई इक्वल्स टू ये आ जाएगा 42, तो यहाँ से ई की वैल्यू हम फाइंड करेंगे तो ये आ जाएगा 21, ठीक है। तो इवन प्लेसेस के डिजिट का सम 21 तभी फाइंड होगा जब यहाँ पे बेसिकली इवन प्लेसेस की जगह क्या 5 7 और 9 हो। ओके, यही एक पॉसिबिलिटी है यहाँ पे। तो इवन प्लेसेस पे डिजिट कौन से होंगे यहाँ पे, ये होगा 5 7 और 9, और ऑड प्लेसेस पे क्या हो जाएंगे, ऑड प्लेसेस पे बाकी जो रिमेनिंग है 1 2 3 4। ओके, तो यहाँ पे कितनी पॉसिबिलिटी हो जाएँगी इनको अरेंज करने की? तो इवन प्लेसेस पे जो डिजिट्स हैं इनको अरेंज करने की यहाँ पे possibility three factorial into odd places पे इनको कैसे हम अरेंज कर सकते हैं? फोर फैक्टोरियल टाइप से। ओके प्लस अब यहाँ पे ये दूसरी कंडीशन है, यहाँ पे भी ये थर्टी वन और जीरो वाला ये भी पॉसिबल नहीं होगा और थर्टी वन और ट्वेंटी टू वाला ये भी पॉसिबल नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली जब इसको हम सॉल्व करेंगे इस इक्वेशन को, तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे ई की वैल्यू तो आ जाएगी टेन, ओके, यानी कि इवन प्लेसेस के डिजिट का सम टेन आ जाएगा और ऑड प्लेसेस के डिजिट का सम कितना आ जाएगा यहाँ पे, ये आ जाएगा या बेसिकली या तो, तो ऑड प्लेसेस के डिजिट का सम कितना आ जाएगा यहाँ पे ट्वेंटी वन, क्योंकि इवन, इवन प्लेसेस के डिजिट का सम और ऑड प्लेसेस के डिजिट का सम टोटल तो थर्टी वन है, तो ये टेन आ जाएगा, ये टेन टू वन आ जाएगा। अब यहाँ पे पॉसिबिलिटी क्या होंगी, इवन प्लेसेस पे डिजिट का सम टेन कैसे कैसे आ सकता है, अगर यहाँ पे मैं वन ले लूँ, टू ले लूँ और सेवन ले लूँ, ओके, क्योंकि इवन प्लेसेस पे थ्री डिजिट ही है, one two okay and three, तो इनके डिजिट का सम टेन आ सकता है जब यहाँ पे मैं वन टू सेवन ये वाले नंबर्स तीन ले लूँ, ठीक है, एक ये पॉसिबिलिटी है। दूसरी है यहाँ पे हम रिपीटेशन नहीं ले रहे हैं, ठीक है। दूसरी कंडीशन ये है कि अगर मैं यहाँ पे वन ले लूँ और यहाँ फोर ले लूँ, ओके, और यहाँ पे क्या ये फाइव ले लूँ, तब भी यहाँ पे ये पॉसिबिलिटी है कि इवन प्लेसेस के डिजिट का सम कितना आ जाएगा टेन, ठीक है। और तीसरी कंडीशन ये है, यहाँ पे अगर मैं टू ले लूँ, यहाँ पे थ्री ले लूँ, यहाँ पे फाइव ले लूँ, यही तीन कंडीशन है जिनसे कि इवन प्लेसेस के डिजिट का सम है वो कितना टेन आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली क्या बचेगा, ऑड प्लेसेस पे डिजिट कौन से बचेंगे, यहाँ पे ये बचेगा वन टू सेवन हो गए, ठीक है। तो यहाँ पे बचेगा basically three four five nine, okay, ऐसे यहाँ पे चार डिजिट होंगे और यहाँ पे भी चार डिजिट होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या पॉसिबिलिटी होगी, इवन प्लेसेस पे जो हम डिजिट रख सकते हैं उनकी बेसिकली किस टाइप से रख सकते हैं, ये हो जाएगा यहाँ पे थ्री फैक्टोरियल इंटू ये हो जाएगा यहाँ पे फोर फैक्टोरियल इंटू थ्री, क्योंकि यहाँ पे एक स्टेप से अरेंज हो सकता है, दूसरा स्टेप से अरेंज हो सकता है और तीसरा स्टेप से अरेंज हो सकता है, ठीक है। तो इसको हम इंटू थ्री कर देंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा प्लस का three into three factorial into four factorial, okay. अब फर्दर जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ से क्या है, three factorial into four factorial common ले लेंगे, three factorial into four factorial हम यहाँ पे कॉमन ले लेंगे, तो यहाँ पे क्या बचेगा वन प्लस का थ्री, ओके। तो फाइनली जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो three factorial into four factorial ये कितना हो जाएगा, three factorial into four factorial ये हो जाएगा सिक्स इंटू ट्वेंटी फोर और into three plus one four, ठीक है। तो जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा five hundred and seventy six, okay. तो यही होगा हमारा यहाँ पे ये आंसर, ओके। तो जो हमें फाइंड करना है यहाँ पे the number of seven digit numbers which are multiple of eleven and are formed by using the digits one two three four five six seven eight nine, the sum will be five hundred and seventy six and this is our answer. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।